मोहनलाल बडोली जी हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद है, भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष हैं हरियाणा के। आइए बात करते हैं उनसे। सर, बत्तीस उम्मीदवारों की घोषणा की है Congress ने, इतनी लंबी बैठकों के बाद सिर्फ बत्तीस उम्मीदवार, किस तरीके से देखते हैं? कुछ चेहरों पर ऑब्जेक्शन भी जताया जा रहा है।
Congress पार्टी दागदार लोगों को जो सूची जारी करी है और ये Congress की कमजोरी है। Congress से हमेशा से लोकतंत्र को कमजोर करने वाली पार्टी है और सूची से लगता है कि जो जेल में है, जिस प्रकार से जिन जो छुपे हुए घूम रहे हैं, ऐसे लोगों को भी Congress पार्टी ने और जो लोकसभा चुनाव में ऐसे लोगों को भी टिकट दिया है जो लोकसभा में भी आ रहे हैं, तो ये बहुत कमजोर लोगों की लिस्ट जारी हुई है। और इससे भारतीय जनता पार्टी की जो सड़सठ उम्मीदवारों की सूची जारी हुई, मजबूत जीतने वाले उम्मीदवार हमारे मैदान में हैं और आने वाले इस विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी की स्पष्ट बहुमत की सरकार हरियाणा प्रदेश में बनेगी।
अध्यक्ष जी, जिस तरीके से विनेश फोगाट ने दामन थामा है Congress का, इसका प्रभाव पड़ेगा क्योंकि जिस तरीके से कई प्रतिक्रियाएं निकलकर सामने आ रही हैं।
विनेश फोगाट देश के लिए खेलिए खिलाड़ी, उनका सम्मान पूरे देश ने किया है और वो, वो एक राजनीतिक दल में शामिल हुए, उनको बधाई देता हूं।
बृजभूषण शरण कह रहे हैं कि सब कुछ ज्वाइनिंग के लिए ही किया था, जो भी प्रोटेस्ट उन्होंने किया जंतर मंतर पर, अगर बीजेपी मुझे बोलेगी तो मैं हरियाणा में जाऊंगा, प्रचार प्रसार करूंगा।
इसमें बीजेपी का कोई भी मामला नहीं है, इसमें उनका दोनों का आपसी जो है उस पर मैं कोई टिप्पणी करना नहीं चाहता।
एक सवाल की चुनाव का समय है, बड़े नेता शीर्ष नेतृत्व हरियाणा पहुंच रहे हैं, प्रधानमंत्री जी का कोई दौरा है आने वाले दिनों में?
आने वाले दिनों में जैसे ही 12 तारीख को नामांकन की प्रक्रिया पूरी होगी, बहुत जल्दी देश के लोकप्रिय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी चार स्थानों पर हरियाणा प्रदेश में आएंगे। उसकी डेट और स्थान हम आपको बता देंगे।
धन्यवाद हमसे बातचीत करने के लिए। तो आप सुन रहे थे मोहन लाल बडोली को, साफ तौर पर बड़ी जिम्मेदारी इनके कंधों पर। देखना दिलचस्प होगा कि जनता जनार्दन क्या फैसला लेती है। नई दिल्ली से कैमरामैन प्रकाश गुप्ता के साथ मैं रवि मिश्रा, News18।